सब को जय मस्तिकी मैं पाश्टर लाल जी विश्व कर्म आई आज दिन की नई सुर्वात के लिए सुबह की प्राफना हरे के लिए करते हैं मेरे प्यारे भायर गोनों आज की इस मानिय प्रयोश के द्वारा आपके जीवन में बहुतायर की आश्योश मिलने वाली है क्योंकि हमारा प्रमेश्य ज्यस्वर्व में विराजमान है तो हर एक मनुष्य के जीवन में अद्भूत कामों को प्रकट करना चाहता है और जो अपने अद्भूत कामों को प्रकट करता है अपने वचन अपने शब्दों के द्वारा जो कोई उसके वचनों को उग्रहण करता है अपनाता है प्रमेश्य अपने राज्य की आश्य से उसके जीवन में प्रकट करता है इसलिए मेरी फ्यारे भैर गानों आएसे बचन को देखते हैं आमोस की पत्री अध्याय 5 बचन 24 से आए देखते हैं हे लोगों बुराई को नहीं भलाई को ढाख़ दुडो ताकि तुम जिवित रहूं और तुम्हारा यह कहना सच ठहरे की सेनाओं का परमेश्वर यहोवा तुम्हारे संग भूराई से बहर और भलाई से प्रिती रखो और फाटक में नियाई को इस्तिर करो क्या जाने सेनाओं का परमेश्वर यहोवा युशुप के बचे हुऊं पर अनुग्रह करें मेरे प्यारे बहर वनों यहां परमेश्वर का वचन हमें बताता है कहता है कि हे लोगों बुराई को नहीं भलाई पुड़ों कि परमेश्वर का जो दास है जिसका नाम आमोश है वह परमेश्वर के प्रेम के बातों में उसके अनुग्रह के बातों को वह बताते भी कह रहा है क्योंकि संसार का जो भी मनुष्य है हर एक मनुष्य को परमेश्वर की अनुग्रह की जलुवत है इसलिए परमिश्र के अनुगरह को पाने के लिए वह मार्ग बता रहा है परमिश्र का दास मार्ग बता तुभी कह रहा है कि हे मेरे लोगों तुम बुराई को नहीं भलाई को ढूड़ो कहता है कि हे मेरे लोगों तुम बुराई को मत ढूड़ो तुम बुरे कामों को मत करो तुम भलाई के काम को करो कहता है अगर तुम बुराई को छोड़ कर भलाई के काम को ढूड़ोगे तब तुम जीवित रहोगे तब तुम जीवित रहोगे कहता है अगर बुराई को त्याग कर भलाई को गरहड करोगे तब तुम जीवित रहोगे और तुम्हारा कहता है वचन में तुम्हारा यह कहना सच ठहरे कहता है कि तुम्हारा यह कहना सच ठहरेगा कि सेनाओं का जो परमेश्वर यहोवा है वो तुम्हारे सब्गे कहता है कि जो तुम इस बात को कहते हो की हमारा परमेशन जो स्वर्ग में विराजमान है वो हमारे संग है कहता है यह बात तब सठ्च हो जाएगी की जब तुम बुराई को थ्याब होगे और भलाइध को अपना होगे जब बुराई से मन फिराखर भलाइध के मार्ग पर चलोगे तो तुम्हारी ये बात जो तुम बार-बार कहते हो कि सिराओं का यहवा परमिशन हमारे संग है तो ये बाते जो तुम कहते हो ये बाते तुम्हारे लिए शक्च हो जाएगी कि हमारा परमिशन हमारे संग है सच में वो परमिशन जब तुम्हें बुराई से फिरकर भलाई की तरफ चलते हुए और भलाई के कामों को करते हुए देखेगा तो तुम्हारे उपर अनुग्रा वर्स आएगा और वह तुम्हारे अंदर आएगा तुम्हारे पास आएगा तुम्हारे बीच में इसलिए मेरी क्यादिया जरूर है कि आप भलाई की चेश्टा करिए कि वचन कहता है कि बुराई से बैर रखना और भलाई से प्रिती रखना कहता है तुम हमेशा बुराई से बैर रखना और भलाई के काम से हमेशा प्रेम रखने का काम करना कहता है कहता है बुराई से बहर भलाई से प्रिति और फाटक में न्याय को इस्तिर करो कहता है कि फाटक में न्याय को इस्तिर करो कहता है कि वो अन्याय जो तुम्हारा होने वाला है कहता है उस न्याय के कामों को इस्तिर करो इस बात के लिए कि तुम मुझे स्वर्ग में प्रवेश करोगे या नरक में प्रवेश करोगे कहता है कि वो नियाय वाला जो काम है इसे इस्तिर करो तो कहता है कि नियाय वाले काम में इस्तिर करने के लिए कहता है कि ये चाहता है तुम नरग में नहीं परम तो स्वर्ग में प्राइश करो तो स्वर्ग में जब तुम जाने की इछ्छा रखते हो तो कहता है अगर चांए तो बुरही को छोड़ना हूला है उसे सा कंगो है तो तुम्हारा निया इस्तीर हो जाrire हो तुम्हें यह पक्का हो ज कि विश्वास होता है कि हम मरेंगे स्वर्ग में जाएंगे यान उसका जो नियाय है वह इस्थिर हो गया होता है कहता है कि भई क्या जानें कि परमेस्वर के जितने लोग हैं परमेश्वर का अनुग्रह उनकी उपर उत्रे जब तुम बुराई को त्याकर भलाई का मार्क पकड़ोगे तुम हो सकता है कि उपरमेश्वर का अनुग्रह तुम्हारे उपर उत्रे और तुम पर धया करके तुम्हारे पापों से शमा करें तुम्हें छुटकारा दे और त से बाद हुए इसे जरूर है कि आप उसके उपर विश्वास करें, वह आपको स्वर्ग कराएं उसलिक आई आओको को बंतरिए और इस सुभई की प्रारत्रा आप सभी की लिए खरते हैं बाद की प्रारत्रा के द्वारा आपके जीवन में लंबे छेदे वे खुन से लग्त घायल हातों को बढ़ा तागी जितने लोग इस प्रारोत्थना को सुन देगे प्रभू और एक को तिरा स्पर्स होने पाएं हार एक को तिरा स्परस हो जाएं हाँ मेरे महांそराहर्श हम मेरे महान प्रभू हम प्रार्तना कर दे किता हर एक के जीवन का उधार हर एक के जीवन का कल्यान निकाए जितने लोग इस प्रार्तना को सुनने प्रभू उनके जीवन में अलवकी काम होने पाए जितने बीमार लोग सुनने प्रभू उनकी बीमारिया जाने पाए हिपरमेशे जिसके सर में दर्द हो निकल जाए, आखों में तखलीप हो निकल जाए, कान में तो निकल जाए, नाक में कोई तखलीप हो तो निकल जाए, मुह में तो निकल जाए, दांत में दर्द हो तो निकल जाए, गले में कोई विमारी हो तो नश्टों निपाए, सीडे क सीने की तखली पे निकल जाए, पेट की तखली पे निकल जाए, कमर की तखली पे निकल जाए, रीड की हड्डियों की तखली पे निकल जाए, घुट्रने की तखली पे निकल जाए हर एक जोड़ो का दर गटिया बाती में और साथिका की विमारी निकल जाए प्रभय एश्यों के नाम में आदेश का थम कि साथिका की विमारी तुम्हारा सरीर छोड़े निकली ब्लाट पेसर सुकर की विमारी दमा यचाइबी टीवी कैंसर नष्ट होने पाए कितनी भी पुरानी जखे में सूखने बाद कोई दर्द हो पीड़ा हो नश्ट हो उम्हान परमेश्य प्राफ्त ना करते हो तुवालों की काम करने वाला प्रभू है यह परमेश्य निच्छू और इनके सारी बीमार्यों से ने छुटका रहा है जिसके सरी में ब्लड नहीं बनता मनें लक्वे का बीमार चंगा होने पर जिसका लीवर खराब हो चंगा हो जाए इसका किड्नी खराब हो चंगा हो जाए अपेंडिस हारनी आगी में और फाइले घर थायरा नस्ट हो जा जो खांग खासी बुखार निकाल लगा उल्टी दस्की बढ़ना बंद हो एक किसी भी प्रकार चाहर के दाग दब्बे शक्ति दाग नश्ट पी लिया इसनों फीलिया कि मिमारी लहू पारे की विमारी निकर जिसके पास को यह संतान नहीं परबित परमेश और उन्हें शंतान की आसिज़े प्रभी एश्यू के नाम से आगे तो जिसके सरी में दुष्ट आत्माइन निकल जाए हाँ मेरे महान परमेश और आत्माइन निकल जाए जाए हाँ मेरे महान परमेश प्रार्ष registered दूर्ख और इनके चीवर forgot और चेंवन में और और पिजनस व्याप पार अशिज़े बड़ते भरकत हो घर में शामती परिवार ुआ wish happy जिसके पास रोजगार ने मीले नौकरीई नौकरी नीरी जो गरीबी के स्राफ ठै ठ्छिते करज में करज आदा जो जिसके पास गर नहीं घर हो जये चलने का स्टाधन हो हमेरी महान परमेशा प्रातना करते हुआ यह महान । परमेश जितने लोग प्रातना को सुनने प्रभू उँनके चीवन एक नया stabक्र होने हुआ nutrient लिवरे शिखा रभा सुंदु लूरु अबल अबसंदी शबल अबसक्ष वरंद अबसंदी लिरिवा जितने लोग प्रार्थना को सुन उनके लिए नया होनी जा रहा है रिशीद कर वास्षिश को आपके जीवने बड़ा चमक्तार होनी जा रहा है को महान परमेष्य सा होने ज़ितने तीरी सेवा करने वाले उनके स्वकाई देता की कलीश यह बड़े उनके दवारा बड़े छिन शिवकार प्रकत्त होने तेरी स्वकाई बढ़ने पाए हां मेरे प्रभु ए तेरी राजी के वारिश में जितने भी प्रावत्वा सुने प्रभु उनके लिए है परमेश्व तेरी स्वर्गता अनुग्रह मांगते तेरा साथ इनके साथ तेरा हात इनके सर के बनाए अनुग्रह शामती से भर दे प्र इस वीडियो को लाइक करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बैल आइकन ज़रूर प्रेस करें हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए